हलो फ्रेंड्स आज के इस वीडियो में आपको यह बताने जारों कि कैसे आप अपने iq new 7 pro android माइलफोन में आप जो 3 finger to take screenshot setting को आपना enable कैसे कर सकते हैं ठीक है यानि कि on कैसे कर सकते हैं और 3 finger to take screenshot setting जो काम कैसे करती हैं आज के इस वीडियो में आपको detail में जानकारी देने वाल opportunity इसे आपको select करने अब इसके अगले पेज में आपको option मिलेगा as capture इसे आपको select करना है इसके अगले पेज में आपको option मिलेगा slide down with 3 finger to take screenshot इस option के ठीक सामने आपको यह button डेरा इस button के आपको tap करना है तो यह button आपको जो आपकर पर blue color में इस तरीके से on हो जाएगा यानि कि आपकी इनेबल हो जाएगी ठीक है अभी इनेबल होने के बाद इस सेटिंग कैसे काम करती है यह मैं आपको समझा देता हूं देखे दोस्तों अगर आपको अपने mobile phone पर कभी भी screenshot लेना है तो आप जो अपने mobile phone के buttons की मदद से भी screenshot ले सकते हैं लेकिन इस setting on करने के बाद आपको जो है तीर उंगलियों से इस तरीके से screenshot ले सकते हैं तो इस setting जो है इनेबल करने के बाद इस तरीके से काम करती है अब मैं आपको इस setting point ढूंडने का एक shortcut तरीका भी बतायता हूं आपकी mobile phone में इसके लिए आपको mobile phone का setting page फिर से open करना है starting से ठीक है setting page में आपको सबसे ओपर इस search icon का option select करना है यहाँ पर आपको search bar में setting का name आपको type करना है slide down with three finger to take screenshot ठीक है तो आपको नीचे की side यह option शो हो जाएगा slide down with three finger to take screenshot का यहाँ पर आपको एक बात का ध्यान रखना है कि जब भी आप सबस आते हैं आपको यह option सेलेक्ट करना है से क्या होता है आपका फोन आपको डिरेक्ली सेटिंग के फिज में लेकर आ जाता है तो यह मैंने आपको एक शॉट्गर तरीका भी बता दिया सेटिंग को ढूंडने का आपके mobile phone में